जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है बहादुर लोधी और आज की इस वीडियो में हम पुरस्कार और सम्मान को डिस्कस करेंगे। 2023 में और 2022 में जितने भी पुरस्कार दिए गए हैं सभी को डिस्कस करेंगे और दोस्तों सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। तो आइए दोस्तों बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2023 में किसे असम राज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार असम वैभव से सम्मानित किया गया? असम वैभव ये असम राज्य का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और 2023 में ये किसके लिए दिया गया है? डॉक्टर तपन सैकिया के लिए। तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यदि आपसे पूछा जाए कि 2022 में किसके लिए दिया गया तो ये उद्योगपति रतन टाटा को दिया गया। तो 2023 और 2022 दोनों आपको याद रखना है। इसी क्रम में नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र सरकार ने महाराष्ट्र भूषण अवार्ड 2022 किसे देने की घोषणा करी है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों नंबर सी, दत्तात्रेय नारायण धर्माधिकारी के लिए। जो नारायण धर्माधिकारी हैं ये कौन है? ये प्रसिद्ध सामाजिक कार्यकर्ता हैं। और जो महाराष्ट्र भूषण अवार्ड है ये महाराष्ट्र सरकार के द्वारा दिया जाने वाला महाराष्ट्र का सबसे बड़ा अवार्ड है और ये वर्ष 2022 के लिए दिया जाएगा, ठीक है। और इसकी घोषणा की गई है फरवरी 2023 में। किसको दिया जाएगा? नारायण धर्माधिकारी को दिया जाएगा। नंबर थर्ड क्वेश्चन, यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, एंजेला मर्केल के लिए। भले 2022 का पुरस्कार है लेकिन ये कब दिया गया है? 2023 में दिया गया है। यदि हम डिटेल की बात करें तो जो यूनेस्को शांति पुरस्कार है ये कब से शुरू हुआ? उन्नीस सौ नवासी से। और ये पुरस्कार शांति के प्रचार और प्रसार में योगदान देने के लिए दिया जाता है। जर्मनी की पूर्व चांसलर एंजेला मर्केल को 8 फरवरी 2023 को यूनेस्को शांति पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। इन्होंने अपने कार्यकाल के समय वर्ष 2015 में 12 लाख से अधिक प्रवासियों को अपने देश में जगह दी थी, इसलिए इनको ये पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 में किस आईआईटी के छात्रों को global best M government award मिला है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आईआईटी इंदौर के छात्रों को यह अवार्ड दिया गया है। डिटेल की हम बात करें तो वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट 2023 का आयोजन यू यूएई के दुबई में किया गया। 13 से 15 फरवरी तक इसका आयोजन किया गया और इसी समिट में आईआईटी इंदौर के छात्रों को global best M government award प्राप्त हुआ है। आईआईटी इंदौर के छात्रों को ये अवार्ड मिस्र के president Abdel Fattah al Sisi के हाथों से प्राप्त हुआ है। और मिस्र के president Abdel Fattah al Sisi से आपको तुरंत एक फैक्ट याद आना चाहिए कि 26 जनवरी को हमारे मुख्य अतिथि कौन थे? भैया यही थे, मिस्र के प्रेसिडेंट। तो ये फैक्ट भी आपको याद रखना है। नंबर फाइव क्वेश्चन, गृह मंत्री अमित शाह ने किस पुलिस स्टेशन को देश के नंबर वन पुलिस स्टेशन के रूप में पुरस्कृत किया है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अस्का पुलिस स्टेशन, ठीक है। और जो अस्का पुलिस स्टेशन है ये उड़ीसा राज्य के गंजम जिले में स्थित है। कहां पर? उड़ीसा राज्य के गंजम जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 के लिए किस संगठन को चुना गया है? दोस्तों सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार ये आपदा प्रबंधन के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान करने वाले व्यक्तियों को और संस्थानों को दिया जाता है। तो अभी 2023 में व्यक्ति को तो नहीं दिया गया, लेकिन दो संस्थानों को दिया गया है। एक उड़ीसा राज्य का आपदा प्रबंधन प्राधिकरण संस्थान है और दूसरा है लुगली फायर स्टेशन। ये कहाँ का है? ये मिजोरम का है, ठीक है। तो इन दो संस्थानों को आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 दिया गया है, इनको आप जरूर याद रखेंगे। बताइए, अजंता एलोरा फिल्म फेस्टिवल में किस फिल्म को गोल्डन कैलाश अवार्ड मिला है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों नानेरा फिल्म के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, साउथ सूडान में तैनात कितने भारतीय धर्म सैनिकों को संयुक्त राष्ट्र पदक यानी कि यूएन मेडल से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी ग्यारह सौ इकहत्तर शांति सैनिकों को यूएन मेडल से सम्मानित किया गया। बताइए, इकहत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता 2022 का खिताब किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अमेरिका की आर बोनी ग्रेबियल ने। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बत्तीसवां जीडी बिरला पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रोफेसर नीलेश बी मेहता के लिए। हम बात करें डिटेल की जीडी बिरला पुरस्कार की, तो ये पुरस्कार भारत में कार्य कर रहे 50 वर्ष से कम आयु के भारतीय वैज्ञानिकों को उनकी उपलब्धि को मान्यता देने के लिए प्रदान किया जाता है। और इस पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में जीडी बिरला फाउंडेशन के द्वारा करी गई थी। और बत्तीसवां जीडी बिरला पुरस्कार 2023 जो है ये प्रोफेसर नीलेश बी मेहता के लिए दिया गया है। और इनसे पहले इकतीसवां जीडी बिरला पुरस्कार 2022 किसके लिए दिया गया था? प्रोफेसर नारायण प्रधान के लिए दिया गया था। दोस्तों मैं आपको बार-बार बोलता हूं कि कम समय में आप कितने टॉपिक के वीडियो देखेंगे। यदि आप कम समय में पूरे साल के Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं या फिर आपका एग्जाम नज़दीक है और आप पूरे साल के Current Affairs के सभी टॉपिक को, सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को रिवाइज करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमारी ई बुक को बाय कर लीजिए और इस ई बुक से आप तैयारी कीजिए तो आप भी कहेंगे वाह सर, पहले से आप कहाँ थे, पहले आपने क्यों नहीं बताया। और जो बच्चे इस ई बुक को बाय कर चुके हैं, यदि आप उनके फीडबैक पढ़ेंगे तो आप एक सेकंड की देरी नहीं लगाएंगे और इस ई बुक को बाय करेंगे और सरकारी नौकरी हासिल करके रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2023 में किस एयरपोर्ट ने बेस्ट सस्टेनेबल ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट का अवार्ड जीता है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option C Manohar international airport में। और दोस्तों यदि हम बात करें कि मनोहर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का पुराना नाम क्या था, तो आप लोगों ने सुना होगा ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल एयरपोर्ट, और जनवरी 2023 में ही इसका नाम बदला गया और ग्रीनफील्ड इंटरनेशनल एयरपोर्ट का नया नाम हो गया है Manohar international airport. Next question है, ब्रिटेन में इंडिया यूके अचीवमेंट Honours के द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2023 से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अपने देश के पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के लिए, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इनको आर्थिक और राजनीति के क्षेत्र में इनकी योगदान के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। Next question, golden globe award 2023 में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड किसको दिया गया, यानी कि बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड? और दोस्तों ये दिया गया है स्टीवन स्पिलबर्ग के लिए, सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2023 को हम कंप्लीट डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों golden globe award foreign press association, जो कि अमेरिका की एक संस्था है, इसके द्वारा मनोरंजन की दुनिया में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। इसकी शुरुआत 1944 से की गई थी और जनवरी 2023 को कौन से संस्करण है गोल्डन ग्लोब अवार्ड के? अस्सीवां संस्करण है, ठीक है। और हम बात करें कि इसका आयोजन कहां पर किया गया, अमेरिका के लॉस एंजल्स में इसका आयोजन किया गया। और दोस्तों एक मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखना है कि गोल्डन ग्लोब अवार्ड प्राप्त करने वाले पहले भारतीय हैं ए आर रहमान, इनको 2009 में यह अवार्ड दिया गया। अब गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2023 की बात करें तो बेस्ट सॉन्ग का अवार्ड दिया गया है एम एम कीरावानी के लिए और ट्रिपल आर फिल्म के लिए। और हम बात करें कि किस गाने को बेस्ट सॉन्ग का अवार्ड दिया गया है, नाटू नाटू सॉन्ग के लिए दिया गया है, ठीक है। और ये सॉन्ग पहला भारतीय सॉन्ग है जिसे गोल्डन ग्लोब अवार्ड दिया गया है। तो इसके गीतकार भी पूछे जाएंगे, चंद्र बोस इसके गीतकार हैं। और दोस्तों बेस्ट पिक्चर का अवार्ड जो है ड्रामा श्रेणी में ये दी फेबलमैन्स पिक्चर को दिया गया है। इसके डायरेक्टर कौन है? बेस्ट स्टी, स्टीवन स्पिलबर्ग, ठीक है। और इन्हीं को दिया गया है बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड, ठीक है। और किस मूवी के लिए? तो इसी मूवी के लिए दिया गया है दी फेबलमैन्स मूवी के लिए, ठीक है। तो दोनों को आपस में रिलेट करके याद रखेंगे। बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है ऑस्टन बटलर के लिए एल्विस मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड कैट विलिनचेट के लिए दिया गया तार फिल्म के लिए। और बेस्ट ड्रामा सीरीज का जो अवार्ड है ये हाउस ऑफ the dragon के लिए दिया गया। तो ये सारे फैक्ट आप याद रखेंगे, इन्हीं फैक्टों में से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। बताइए कि बाफ्टा अवार्ड की शुरुआत कब की गई थी? तो बाफ्टा अवार्ड की शुरुआत जो है ये उन्नीस सौ उनचास से की गई थी। यदि हम बाफ्टा अवार्ड 2023 की बात करें तो इसका कौन सा संस्करण है? तो अभी छिहत्तरवां संस्करण है, यानी कि 76 इसका एडिशन है। और बाफ्टा जो टर्म है इसका फुल फॉर्म होता है British Academy of Film and Television Award. और जो छिहत्तरवें बाफ्टा अवार्ड का आयोजन है ये फरवरी 2023 को लंदन के रॉयल फेस्टिवल हॉल में किया गया। शुरुआत मैंने बताया कि 1949 में इनकी शुरुआत करी गई थी और अभी 2023 में बेस्ट फिल्म का award All Quiet on the Western Front movie के लिए दिया गया। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड एडवर्ड वर्जर के लिए दिया गया है और बेस्ट एक्टर का अवार्ड ऑस्टन बटलर के लिए दिया गया। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड कैट विलिनचेट के लिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर रहे हैं ग्रैमी अवार्ड की। तो ग्रैमी अवार्ड बताइए किस क्षेत्र में दिया जाता है? ग्रैमी अवार्ड फटाफट से कमेंट कीजिए। आप लोग कमेंट नहीं करते तो मुझे कैसे पता चलेगा कि आप लोग कितना सीख रहे हैं। जो मैं दिन रात मेहनत आप लोगों के लिए कर रहा हूं ये कुछ अच्छी साबित हो रही कि नहीं हो रही। ग्रैमी अवार्ड संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब ग्रैमी अवार्ड 2023 से कितने क्वेश्चन बन सकते हैं उन सभी की बात कर लेते हैं। तो ग्रैमी अवार्ड संगीत में दिया जाने वाला विश्व का सबसे बड़ा यानी कि प्रतिष्ठित अवार्ड है। ये कब से शुरू हुआ? उन्नीस सौ उनसठ से शुरू हुआ। ग्रैमी अवार्ड हर साल रिकॉर्डिंग एकेडमी जो कि अमेरिका की एक संस्था है इसके द्वारा वितरित किए जाते हैं। और ग्रैमी अवार्ड को ग्रामोफोन अवार्ड के नाम से भी जाना जाता है। और इस साल पैंसठवें नंबर के ग्रैमी अवार्ड दिए गए और इनका आयोजन किया गया यूएसए के लॉस एंजल्स में। ग्रैमी अवार्ड 2023 की बात करें तो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है कि 2023 में अपना तीसरा ग्रैमी अवार्ड जीतने वाले भारतीय, इनका नाम क्या है? भारतीय का नाम इसलिए याद रखना है क्योंकि जो इंटरनेशनल लेवल का अवार्ड है, चाहे वो फिल्म अवार्ड हो या फिर कोई भी अवार्ड हो, उसमें यदि किसी भारतीय को मिला है, किसी भारतीय मूल के व्यक्ति को मिला है तो वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। किसको मिला है? रिक्की केज के लिए मिला है। और किस कैटेगरी में? तो बेस्ट इमर्सिव एल्बम कैटेगरी में इनको यह अवार्ड दिया गया। सॉन्ग ऑफ द ईयर का अवार्ड किसको दिया गया है? बोनी राउत के लिए। और जस्ट लायर that song के लिए, ठीक है। एल्बम ऑफ द ईयर का जो अवार्ड है ये हैरी स्टाइल्स को दिया गया है। और किस एल्बम के लिए? तो हैरी हाउस के लिए। रिकॉर्ड ऑफ द ईयर का जो अवार्ड है लिज्जो को दिया गया अबाउट डेमन टाइम सॉन्ग के लिए। बेस्ट न्यू आर्टिस्ट का अवार्ड समारा जॉय के लिए। बेस्ट रैप सॉन्ग का अवार्ड केंड्रिक लेमर के लिए। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट दोस्तों कि प्रथम भारतीय कौन है जिन्होंने ग्रैमी अवार्ड जीता? तो पंडित रविशंकर हैं, ठीक है। रविशंकर के लिए 1968 में बेस्ट चैम्बर म्यूजिक परफॉर्मेंस के लिए ग्रैमी अवार्ड दिया गया था। और पंडित रविशंकर जो हैं ये प्रसिद्ध कौन है? सितार वादक हैं, ठीक है। और दोस्तों तन्वी शाह ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली पहली भारतीय महिला हैं। तो ये जो दो फैक्ट मैंने आपको बताए हैं ये भी आप जरूर याद रखना, स्टेटिक में ये पूछे जाते हैं। बताइए Dada Saheb Phalke international film festival award 2023 में फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड किस फिल्म ने जीता है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option C triple R film ने। और इस फिल्म के डायरेक्टर कौन है? एस एस राजामौली इस फिल्म के डायरेक्टर हैं। अब दादा साहब फाल्के अवार्ड से जितने भी फैक्ट बन सकते हैं वो देख लिए लीजिए। बेस्ट फिल्म का अवार्ड दी कश्मीर फाइल्स ने जीता है और फिल्म ऑफ द ईयर का अवार्ड ट्रिपल आर मूवी ने जीता है। बेस्ट एक्टर का अवार्ड रणबीर कपूर ने जीता है ब्रह्मास्त्र मूवी के लिए। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड आलिया भट्ट ने जीता है गंग, गंगूबाई काठियावाड़ी मूवी के लिए, गंगूबाई। और हम बात करें कि बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड तो आर बाल्की ने जीता है। और बेस्ट सपोर्टिंग रोल में एक्टर का अवार्ड जीता है मनीष पॉल ने। और best supporting best web series की बात करें तो Rudra the age of darkness, ठीक है, इस सीरीज ने जीता है। और बेस्ट टेलीविजन सीरीज की बात करें तो अनुपमा सीरीज ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? International federation of film critics के द्वारा किस फिल्म को अब तक की सर्वश्रेष्ठ भारतीय फिल्म घोषित किया गया है? इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों पांथेर पाचाल मूवी के लिए। और ये कब रिलीज हुई थी? 1955 में रिलीज हुई थी। और इस फिल्म के डायरेक्टर का नाम यदि पूछा जाए तो इस फिल्म के डायरेक्टर का नाम क्या है? सत्यजीत रे जो हैं इस फिल्म के डायरेक्टर हैं। Next question, freedom of the city of London award 2023 से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए ब्रिटिश इंडियन उद्यमी मनीष तिवारी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, आठवां कन्हैयालाल सेठिया पुरस्कार 2023 किसे मिला है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों के सच्चिदानंदन के लिए। के सच्चिदानंदन कौन है? तो ये आधुनिक कवि और आलोचक हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा राम मोहन राय राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 किसे मिला है? सही आंसर हो जाएगा option D A B K Prasad के लिए। ये और इनको पत्रकारिता के प्रति इनके योगदान के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद रत्न पुरस्कार 2023 कुल कितने सांसदों को दिया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी तेरह सांसदों के लिए। और इस टॉपिक पर मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है बिल्कुल डिटेल में, हालांकि कुछ डिटेल को हम डिस्कस कर लेते हैं। तो संसद रत्न पुरस्कार 2023 जो है ये, ये डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के सुझाव के आधार पर शीर्ष प्रदर्शन करने वाले सांसदों को सम्मानित करने के लिए शुरू किया गया।
2010 में शुरू किया गया। 2023 में इसका तेरहवां संस्करण है और 2023 में टोटल 13 सांसदों को ये पुरस्कार दिया गया। 13 सांसदों में से पाँच सांसद राज्यसभा के हैं और आठ सांसद लोकसभा के हैं। तो सबसे पहले लोकसभा के आठ सांसद कौन-कौन हैं, मैंने यहाँ पर लिस्ट दे दी है, और राज्यसभा के पाँच सांसद कौन-कौन से हैं, मैंने यहाँ पर लिस्ट दे दी है। तो आप लोग इसको वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, या फिर डिटेल में पढ़ना है तो इस टॉपिक को, इस टॉपिक पर मैंने वीडियो बना दिया है, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं। बताइए 2023 में कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिया गया है? तो 2023 में यदि हम बात करें पद्म पुरस्कार की तो 106 लोगों को पद्म पुरस्कार वितरित किए गए हैं। इन 106 लोगों में से यदि हम बात करें पद्म विभूषण तो ये 6 लोगों को दिया गया, पद्म भूषण 9 लोगों को दिया गया और पद्मश्री इक्यानवे लोगों को दिया गया। ठीक है, कौन-कौन सी फेमस पर्सनालिटियां हैं तो यदि मैं डिटेल में बताऊंगा तो कम से कम 20 से 25 मिनट इसी में लगेंगे और वीडियो बहुत ज़्यादा लेंदी हो जाएगा। और जो इस प्रकार के इंपॉर्टेंट टॉपिक होते हैं इन पर ऑलरेडी मैं वीडियो बना देता हूं, तो पद्म पुरस्कार पर भी वीडियो आपको डिटेल में मिल जाएगा। आप प्लेलिस्ट को विजिट कीजिए, जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उन सभी पर वीडियो मिलेंगे। बताइए प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2023 से कितने बच्चों को सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों 11 बच्चों को सम्मानित किया गया है 2023 में, और द्रौपदी मुर्मू के द्वारा ये पुरस्कार दिए गए हैं 11 बच्चों को। ठीक है, यदि हम बात करें कि वो 11 बच्चे कौन-कौन से हैं तो यहाँ पर मैंने लिख दिया है। पहले हैं आदित्य सुरेश, कला और संस्कृति की श्रेणी में केरला से ये बिलोंग करते हैं। दूसरे आदित्य प्रताप सिंह चौहान है, नवाचार के क्षेत्र में छत्तीसगढ़ से बिलोंग करते हैं। अनुष्का जौली समाज सेवा के क्षेत्र में दिल्ली से बिलोंग करती हैं, और हनाया निसार खेल के क्षेत्र में ये जम्मू कश्मीर से हैं, और कोला गाटला अलाना मीनाक्षी खेल के क्षेत्र में आंध्र प्रदेश से हैं। एम गौरवी रेड्डी कला और संस्कृति के क्षेत्र में तेलंगाना से हैं। ऋषि शिव प्रसन्ना नवाचार के क्षेत्र में ये कर्नाटक से हैं। रोशन रामचंद्र इनको वीरता के क्षेत्र में महाराष्ट्र से हैं। शांभव मिश्रा कला और संस्कृति के क्षेत्र में ये उड़ीसा से हैं। सौरजीत रंजीत कुमार खेरे खेल के क्षेत्र में ये गुजरात से हैं। और श्रेया भट्टाचार्य इनको कला और संस्कृति के क्षेत्र में ये कहाँ से हैं? ये हैं असम से। बताइए डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर राष्ट्रीय योगदान पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी सुनील कृष्णन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो किस राज्य की झांकी ने गणतंत्र दिवस 2023 के लिए सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार जीता है? तो सर्वश्रेष्ठ झांकी का पुरस्कार ये उत्तराखंड की झांकी को दिया गया। तो उत्तराखंड की झांकी ये पहले स्थान पर रही है। ठीक है, हम बात करें कि दूसरा स्थान, तो दूसरा स्थान महाराष्ट्र की झांकी को मिला है और तीसरा स्थान मिला है उत्तर प्रदेश की झांकी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 की विजेता कौन है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option B Anuradha Roy. Detail की बात करें तो अनुराधा राय को अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकादमी 2022 दिया गया, ठीक है, और इनके उपन्यास all the lives we never lived के लिए दिया गया, ठीक है। अनुराधा रॉय एक भारतीय उपन्यासकार, पत्रकार और संपादक हैं, कलकत्ता की ये रहने वाली हैं। अब दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 ये इनकी घोषणा कब की गई है? घोषणा की गई है इनकी दिसंबर 2022 में, और ये कब दिए जाएंगे? 11 मार्च 2023 को ये दिए जाएंगे, ठीक है। तो साहित्य अकादमी पुरस्कार आठवीं अनुसूची में शामिल 22 भाषाओं के अलावा राजस्थानी और अंग्रेजी में, यानी कि टोटल 24 भाषाओं में दिए जाते हैं, और 24 भाषाओं में दिए जाते हैं, लेकिन हमें 24 ना पढ़ना है, ना याद करना है, ना पूछे जाते हैं। चार भाषाओं में हमें याद करना है। हिंदी भाषा के लिए बद्री नारायण को दिया गया है तुमड़ी के शब्द कविता संग्रह के लिए, अंग्रेजी भाषा के लिए अनुराधा रॉय के लिए all the lives we never lived उपन्यास के लिए, संस्कृत भाषा के लिए जनार्दन प्रसाद पांडे के लिए मणि, ठीक है, मणि दीप माणिक्यम कविता के लिए, उर्दू भाषा के लिए अनीस अशफाक के लिए ख्वाब साराप उपन्यास के लिए, ठीक है। तो ये केवल चार याद रख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फरवरी 2023 में किसने एंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर 2022 का खिताब जीता है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए, जेएसडब्ल्यू के चेयरमैन सज्जन जिंदल ने यह पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय को बांग्लादेश ने विश्व मातृभाषा पुरस्कार से सम्मानित किया है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा option C doctor Mahendra Kumar Mishra के लिए। डॉक्टर महेंद्र कुमार मिश्रा की यदि हम बात करें, ये कौन है? तो ये भारतीय शिक्षक हैं और सामाजिक कार्यकर्ता हैं, और इनको बांग्लादेश के ढाका में प्रधानमंत्री शेख हसीना ने अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस के अवसर पर, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब होता है? 21 फरवरी। तो 21 फरवरी को विश्व मातृभाषा पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया है। चूंकि ये भारतीय टीचर हैं इसलिए क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय मूल के किस फोटोग्राफर ने National Geographic picture of the year award 2023 जीता है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों कार्तिक सुब्रमण्यम ने। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों कार्तिक सुब्रमण्यम ने एक फोटो क्लिक करी और किस टाइटल से फोटो क्लिक करी? डांस ऑफ द ईगल. आप लोग फोटो को भी देख पा रहे होंगे, dance of the eagle title से इन्होंने एक फोटो क्लिक करी और इसी फोटो के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें उससे पहले दोस्तों यदि आप इसी प्रकार से पूरे साल के Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, टॉपिक वाइज Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, तो मैं आपको बार-बार याद दिलाता हूं कि हमारी ई बुक को आप जरूर बाय कर लीजिए। इस ई बुक में वो सारे टॉपिक मिल जाएंगे, वो सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे जहां से क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट वन की हम बात करें और नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, अप्रैल 2022 को किसे इकतीसवां सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया? तो इकतीसवां सरस्वती सम्मान जो है ये प्रोफेसर रामदरस मिश्र के लिए दिया गया है, ठीक है। और हम बात करें कि इनको ये सम्मान इनकी कविता संग्रह मैं तो यहाँ हूँ के लिए दिया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों कि हाल ही में इकतीसवें व्यास सम्मान से किसे सम्मानित किया गया? इकतीसवां व्यास सम्मान दिया गया है डॉक्टर असगर वजाहत के लिए। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। और दोस्तों इनका एक नाटक है महाबली, इसी नाटक के लिए इनको इकतीसवां व्यास सम्मान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे पहले बांग्ला अकेडमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया? दोस्तों पहला बांग्ला अकेडमी पुरस्कार ये पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी के लिए दिया गया। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और दोस्तों हम बात करें कि ये पहला बांग्ला अकेडमी पुरस्कार है, यानी कि इस पुरस, इस पुरस्कार की शुरुआत हाल ही में की गई, ठीक है। और किसको दिया गया है? ममता बनर्जी के लिए। तो ममता बनर्जी की एक बुक लॉन्च हुई थी, उस बुक का नाम है कविता बिटान, और इसी कविता बिटान बुक के लिए इनको यह अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गणित में ब्रेक थ्रू पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों डैनियल स्पीलमैन के लिए। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो डैनियल स्पीलमैन को सैद्धांतिक कंप्यूटर विज्ञान और गणित में इनके योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया गया। और गणित में ब्रेक थ्रू पुरस्कार जो है इसको ऑस्कर ऑफ साइंस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे एबेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? दोस्तों एबेल पुरस्कार ये गणित के क्षेत्र में दिया जाता है और 2022 में ये पुरस्कार अमेरिकी गणितज्ञ डेनिस सुलिवान के लिए दिया गया है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शास्त्र रामानुजन पुरस्कार 2022 के लिए किसे चुना गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अमेरिका की कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी की सहायक प्रोफेसर, उनका नाम क्या है? Yun King Tank. A option correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मरणोपरांत कर्नाटक रत्न से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी पुनीत राजकुमार को। तो कर्नाटक सरकार के द्वारा कन्नड़ एक्टर पुनीत राजकुमार को मरणोपरांत कर्नाटक रत्न अवार्ड दिया गया है, ठीक है। और इनका निधन कब हो गया था? अक्टूबर 2021 को दिल का दौरा पड़ने से इनका निधन हो गया था। पुनीत राजकुमार की आखिरी फिल्म का नाम क्या है? जेम्स। और ये मूवी कब रिलीज हुई? तो ये 17 मार्च 2022 को रिलीज हुई थी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसे लद्दाख के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी दलाई लामा के लिए लद्दाख का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया। बताइए राजस्थान के सीएम अशोक गहलोत ने कितने लोगों को राजस्थान रत्न अवार्ड से सम्मानित किया? राजस्थान रत्न अवार्ड 2022 में छह लोगों को दिया गया है।
बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। छह लोग कौन कौन हैं? सबसे पहले राजस्थान रत्न अवार्ड जो है ये राजस्थान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। इसकी शुरुआत 2012 में हुई थी और ये पुरस्कार कला, संगीत, साहित्य आदि क्षेत्रों में उल्लेखनीय योगदान के लिए दिया जाता है। इसमें एक लाख रुपए नगद दिए जाते हैं और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। 2022 में छह लोगों को यह पुरस्कार दिया गया है। एक हैं दलबीर भंडारी, दूसरे हैं आर एम लोढ़ा, तीसरे हैं के सी मालू, चौथे हैं एल एन मित्तल और पांचवें सीन काफ निजाम हैं, छठवें कौन है? अनिल अग्रवाल। इन छह लोगों को राजस्थान रत्न अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय लेखिका को अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज 2022 से सम्मानित किया गया? अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज 2022 से सम्मानित किया गया है गीतांजलि श्री के लिए। डिटेल की बात करेंगे तो भारतीय लेखिका हैं गीतांजलि श्री और इन्होंने पहली बार अनुवादित उपन्यास रेत का मकबरा के लिए अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज जीत लिया है। और इस उपन्यास के ट्रांसलेटेड वर्जन का नाम क्या है? टॉम्ब ऑफ सैंड, और इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया है डेजी रॉकवॉल ने। और 2021 का जो अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज है ये डेविड डियोप के लिए दिया गया था। ये तो हमने बात करी है अंतर्राष्ट्रीय बुकर प्राइज की। इसी क्रम में आपसे पूछा जाएगा कि बुकर प्राइज 2022 किसने जीता है, तो बुकर प्राइज 2022 जीता है सेहान करुणा तिलक ने। ठीक है, और दोस्तों सेहान करुणा तिलक मैं बताऊं कि इनका एक उपन्यास है the seven moons of Maali Almeida, और इसी उपन्यास के लिए इनको बुकर प्राइज 2022 से सम्मानित किया गया है। बताइए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार किसे दिया गया? पहली बार ये पुरस्कार दिए गए हैं, किसको दिया गया है? नरेंद्र मोदी को दिया गया है। दोस्तों डिटेल की हम बात कर लेते हैं तो लता मंगेशकर और उनके पिता दीनानाथ मंगेशकर के सम्मान और स्मृति में लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार की शुरुआत करी गई। और इस पुरस्कार जो है ये प्रतिवर्ष ऐसे व्यक्तियों को दिया जाएगा जिसने राष्ट्र और उसके लोगों के लिए योगदान दिया हो। इस पुरस्कार के लिए सबसे पहले पीएम मोदी को दिया गया है और 24 अप्रैल 2022 को मुंबई मुंबई के षणमुखानंद हॉल में इस पुरस्कार समारोह का आयोजन किया गया। यह पुरस्कार नरेंद्र मोदी को तो दिया गया है, नरेंद्र मोदी के साथ और भी लोगों को दिया गया है। गायक राहुल देशपांडे, अभिनेत्री आशा पारेख, अभिनेता जैकी श्रॉफ और एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक संस्था है Nutan Mumbai tiffin box supplier charity trust. ठीक है, तो इस संस्था को भी ये अवार्ड प्रदान किया गया है। बताइए किस क्रिकेटर को मालदीव सरकार के द्वारा प्रतिष्ठित स्पोर्ट आइकन 2022 पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, भारतीय क्रिकेटर सुरेश रैना के लिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान ने किस व्यक्ति को अपने दूसरे सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार हिलाल ए पाकिस्तान से सम्मानित किया है? तो हिलाल ए पाकिस्तान ये पाकिस्तान का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है और ये किसको दिया गया है? बिल गेट्स के लिए। बिल गेट्स तो आप लोग जानते होंगे, ये माइक्रोसॉफ्ट कंपनी के संस्थापक हैं, ठीक है। और बिल गेट्स को ये सम्मान पाकिस्तान में पोलियो उन्मूलन में मदद करने के लिए दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए कि हाल ही में किस खिलाड़ी को सितारा ए पाकिस्तान से सम्मानित किया गया? सितारा ए पाकिस्तान पाकिस्तान के द्वारा दिया जाने वाला पाकिस्तान का तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है और ये किसके लिए दिया गया है? डेरेन सेमी के लिए दिया गया। और हम बात करें ये कौन है, तो ये वेस्ट इंडीज के पूर्व कप्तान हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भूटान के सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार नगदल पेलगी खोरलो से हाल ही में किसे सम्मानित किया गया? याद रखना, भूटान का जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है इसका नाम है नगदल पेलगी खोरलो और ये अपने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दिया गया है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मोदी जी को यह सम्मान शासन के तहत भूटान के प्रति भारत के मैत्रीपूर्ण दृष्टिकोण की सराहना करने के लिए दिया गया है, यानी कि भूटान और भारत के बीच में जो आपसी सामंजस्य है वो कैसा है? दोस्ताना है, मैत्रीपूर्ण है, इसलिए अपने देश के पीएम को ये अवार्ड दिया है भूटान ने। बताइए दोस्तों, हाल ही में किसे अमेरिका के सर्वोच्च सम्मान लीजन ऑफ the merit से सम्मानित किया गया? अमेरिका का सब सर्वोच्च सम्मान लीजन ऑफ मेरिट है और ये भी किसको दिया गया है? नरेंद्र मोदी को दिया गया है। बताइए हाल ही में नेताजी पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया? तो दोस्तों ये पुरस्कार दिया गया है शिंजो आबे के लिए और शिंजो आबे जापान के पूर्व प्रधानमंत्री हैं और हाल ही में इनका निधन भी हो चुका है, ठीक है। तो शिंजो आबे को दिया गया है नेताजी पुरस्कार। बताइए किस देश के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की को विंस्टन चर्चिल लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की के लिए विंस्टन चर्चिल लीडरशिप अवार्ड से सम्मानित किया गया। इसी क्रम में एक और क्वेश्चन है कि किस नेता को लिबर्टी मेडल 2022 से सम्मानित किया गया? तो लिबर्टी मेडल भी किसको दिया गया है? यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की के लिए। और इनको ये जो इसके पहले हम अवार्ड पढ़ चुके हैं विंस्टन चर्चिल अवार्ड, ठीक है, ये अवार्ड किसके द्वारा दिया जाता है? तो ये अमेरिका के द्वारा दिया जाता है, ठीक है। और इसके बाद जो हमने पढ़ा है लिबर्टी मेडल, ये लिबर्टी मेडल भी अमेरिका का एक प्रतिष्ठित अवार्ड है, ठीक है।
और ये दोनों अवार्ड वोलोदिमीर जेलेंस्की को दिए गए हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता होगा रसिया और यूक्रेन का लंबे समय से युद्ध चल रहा है और यूक्रेन के राष्ट्रपति ने जो साहस दिखाया है, जो रूस अत्याचार कर रहा है, उसके सामने स्वतंत्रता की वीरतापूर्ण रक्षा के लिए इनको ये सम्मान दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ की संसद ने तनुजा नेसरी को आयुर्वेद रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो आयुर्वेद रत्न सम्मान से सम्मानित किया गया है अपने देश की तनुजा नेसरी के लिए। और किस संसद ने सम्मानित किया है? तो ब्रिटेन की संसद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय शास्त्रीय गायिका को नवंबर 2022 में फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान Chevalier de la Ordre des Arts et Lettres से सम्मानित किया गया? दोस्तों ये अवार्ड फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान है और ये किस भारतीय शास्त्रीय गायिका को दिया गया है? अरुणा साईराम के लिए दिया गया। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय को हाल ही में नेपाल सेना के जनरल मानद पद से सम्मानित किया गया? नेपाल सेना का जनरल मानद पद ये मनोज पांडे के लिए दिया गया। और मनोज पांडे का नाम सुनते ही आपके माइंड में क्लिक होना चाहिए, ये भारतीय थल सेना के वर्तमान प्रमुख हैं। हाल ही में भारत के किस टाइगर रिजर्व को टी एक्स टू पुरस्कार दिया गया? टी एक्स टू पुरस्कार आपको पता रहना जरूरी है कि ये पुरस्कार ऐसे टाइगर रिजर्व को दिया जाता है जिसने बाघों की संख्या में वृद्धि करी हो, ठीक है। तो सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है और ये सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व तमिलनाडु के इरोड जिले में है। कहां पर? इरोड जिले में। और इस टाइगर रिजर्व ने 2010 से बाघों की संख्या कैसी कर ली है? दोगुनी कर ली है। तो टी एक्स टू इसको बोलते हैं और इसी को टी इंटू टू पुरस्कार बोलते हैं। सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व को यह अवार्ड दिया गया। बताइए हाल ही में किसे इंडियन स्पोर्ट फैन अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया? अच्छा, आप लोग आंसर लगा रहे हैं कि नहीं लगा रहे हैं? वीडियो को पॉज करके जैसे ही मैं क्वेश्चन पढ़ता हूं आपको भी आंसर लगाना है और आकलन करना है आप कितने क्वेश्चन के सही आंसर दे पा रहे हैं। तो इंडियन स्पोर्ट फैन अवार्ड 2022 दिया गया है क्रिकेटर कार्तिकेय शर्मा के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, पहले केम्पेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका उपर्युक्त सभी के लिए, प्रकाश पादुकोण को, एस एम कृष्णा को, एन आर मूर्ति को। तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपर्युक्त सभी को यह अवार्ड दिया गया। डिटेल की बात कर लेते हैं तो कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री एस एम कृष्णा और इंफोसिस के संस्थापक एन आर नारायण मूर्ति और पूर्व बैडमिंटन खिलाड़ी प्रकाश पादुकोण को केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल अवार्ड से सम्मानित किया गया और केम्पेगौड़ा पुरस्कार कर्नाटक सरकार के द्वारा इसी साल स्थापित किया गया। तो पहली बार यह पुरस्कार दिया गया है।
इसलिए ये क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। और दोस्तों ये जो पुरस्कार है बेंगलुरु शहर के वास्तुकार केम्पेगौड़ा की 513वीं जयंती पर उन्हें सम्मान के रूप में शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केरल सरकार के प्रतिष्ठित एजुथाचन पुरस्कार 2022 के लिए किसे चुना गया? तो एजुथाचन पुरस्कार ये केरला का प्रतिष्ठित पुरस्कार है और ये किसको दिया गया है? ऑप्शन सी सेतु के लिए दिया गया। डिटेल की बात कर लेते हैं तो मलयालम भाषा और साहित्य में उनके योगदान के लिए मलयालम कथा लेखक सेतु, इनका पूरा नाम है ए सेतु माधवन, इनको केरल के केरल सरकार के प्रतिष्ठित एजुथाचन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये जो पुरस्कार है उन्नीस सौ तिरानवे में ये शुरू किया गया था और ये केरल, ये पुरस्कार केरल साहित्य अकादमी केरल सरकार के द्वारा दिया जाने वाला एक सर्वोच्च साहित्यिक सम्मान है। इस पुरस्कार का नाम मलयालम भाषा के जनक थुचत्थु एजुथाचन के नाम पर रखा गया। इस पुरस्कार में पाँच लाख रुपए नकद दिए जाते हैं और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस महिला पत्रकार ने व्याख्यात्मक रिपोर्टिंग और कमेंट्री की श्रेणी में पुलित्जर पुरस्कार 2022 जीता है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों बांग्लादेश की फहमीदा अजीम ने। इसी क्रम में नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों देईबेदो फ्रांसिस केरे ने। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों हम बात करें डिटेल की तो बुर्किना फासो की आर्किटेक्ट, आर्किटेक्ट हैं, इनका नाम है देईबेदो फ्रांसिस केरे और इनको प्रतिष्ठित प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया। ये पुरस्कार पाने वाले पहले अफ्रीकी हैं और ये आर्किटेक्चर के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है, इसलिए इस पुरस्कार को आर्किटेक्चर का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। इसमें एक लाख रुपए यूएस डॉलर की राशि प्रदान करी जाती है और पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में की गई थी और भारत के प्रसिद्ध आर्किटेक्ट बालकृष्ण दोषी ये पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय बने। इनको ये पुरस्कार 2018 में दिया गया। 2021 का जो पुरस्कार है ये फ्रांस के आर्किटेक्ट एनी लेकेटोन तथा जीन फिलिप बॉसल को प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2022 कितने व्यक्तियों को प्रदान किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी, चार व्यक्तियों के लिए। यदि हम बात करें डिटेल की तो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार एशिया के व्यक्तियों और संस्थाओं को उनके अपने क्षेत्र में विशेष रूप से उल्लेखनीय कार्य करने, करने के लिए प्रदान किया जाता है। और 2022 में चार लोगों को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा करी गई है। चार लोगों को, चार लोग कौन कौन हैं? एक है सोथियारा जिम, दूसरे हैं तदासी हतोरी, तीसरे हैं बर्नाडेट मैड्रिड और चौथे कौन हैं? गैरी बेनचेगी। और ये पुरस्कार उन्नीस से फिलीपींस के सातवें राष्ट्रपति रेमन मैग्सेसे की स्मृति में प्रतिवर्ष प्रदान किया जाता है। और विनोबा भावे, नाम याद रखना है, ये पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय व्यक्ति थे। इनको उन्नीस में रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय मूल के किस प्रोफेसर ने वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार जीता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यदि कोई भारतीय व्यक्ति या फिर भारतीय मूल के व्यक्ति कोई अंतर्राष्ट्रीय स्तर का पुरस्कार जीतता है तो वो क्वेश्चन अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार किसने जीता है? कौशिक राजशेखर ने। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बताइए किस फिल्म के निर्माता के पी कुमारन को केरल के सर्वोच्च फिल्म पुरस्कार जेसी डैनियल अवार्ड 2022 मिला है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों जो के पी कुमारन हैं ये मलयालम फिल्म निर्माता हैं। डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौशल विकास योजना में उत्कृष्टता के लिए सर्वश्रेष्ठ जिला के रूप में किस जिले को चुना गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों गुजरात के राजकोट जिले के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किसे स्कॉटहोम जल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option B professor Wilfred Woodside के लिए स्कॉटहोम जल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में अठारहवें माधवराव लिमये पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी केंद्रीय सड़क और परिवहन राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस भारतीय को हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड 2022 दिया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों जो पंजाब यूनिवर्सिटी है उसमें बॉटनी के प्रोफेसर हैं इंद्रजीत सिंह, ठीक है, तो इनको हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड दिया गया है किसको? इंद्रजीत सिंह के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में ब्रिटेन में जारी विश्व के सर्वश्रेष्ठ स्कूल पुरस्कारों की सूची में कितने भारतीय स्कूल हैं? तो पांच भारतीय स्कूल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला फिक्शन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों अमेरिकी कनाडाई लेखिका और फिल्म निर्माता, नाम क्या है उनका? रुथ ओजुकी, और रुथ ओजुकी ने महिला फिक्शन पुरस्कार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुनिया का सर्वश्रेष्ठ नर्स का पुरस्कार गार्जियन ग्लोबल नर्सिंग अवार्ड 2022 किसने जीत लिया है? तो गार्जियन ग्लोबल नर्सिंग अवार्ड ये दुनिया का सर्वश्रेष्ठ नर्स पुरस्कार है और ये केन्या की अन्ना काबले दुबा ने जीता है। बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भा, किस भारतीय को ग्रीन ऑस्कर के नाम से प्रसिद्ध व्हीटले पुरस्कार 2022 प्रदान किया गया? तो व्हीटले अवार्ड ये ग्रीन ऑस्कर के नाम से प्रसिद्ध है और ये किसी भारतीय को दिया गया। नाम क्या है उनका? Charudatta Mishra. B option correct हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, World press photo of the year 2022 का पुरस्कार किसने जीता है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी एम्बर ब्रेकेन ने। तो बी ऑप्शन हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। और एम्बर ब्रेकन ने एक फोटो क्लिक करी, आप लोग फोटो को देख पा रहे होंगे, और इस फोटो का टाइटल क्या रखा गया? तो कमलूप्स रेजिडेंशियल स्कूल इस फोटो का टाइटल रखा गया और इसी फोटो के लिए इनको world press photo of the year 2022 का पुरस्कार दिया गया। बताइए हेसल ब्लेड अवार्ड 2022 किस भारतीय को मिला है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी दयानता सिंह के लिए। हेसल ब्लेड अवार्ड ये दुनिया का सबसे प्रतिष्ठित फोटोग्राफी पुरस्कार है और ये अक्टूबर 2022 में भारतीय फोटोग्राफर दयानता सिंह के लिए दिया गया है। ठीक है, भारतीय फोटोग्राफर हैं इसलिए इनका नाम जरूर याद रखेंगे। बताइए भारत के स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर कितने लोगों को वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो 107 लोगों को वीरता पुरस्कार से सम्मानित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वतंत्रता दिवस 2022 के शुभ अवसर पर कितने पुलिसकर्मियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया? तो दस सौ बयासी पुलिसकर्मियों को पुलिस पदक से सम्मानित किया गया है। प्रतिष्ठित मानव बाल अधिकार नायक पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया? तो दोस्तों भारत के अशोक दयाल चंद के लिए और घाना के जेम्स कॉफी अन्नान के लिए, दोनों व्यक्तियों को मानव बाल अधिकार नायक पुरस्कार 2022 दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सातवां स्वामीनाथन पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए वी प्रवीण राव के लिए। जो स्वामीनाथन पुरस्कार है ये किस क्षेत्र में दिया जाता है? ये कृषि यानी कि एग्रीकल्चर के क्षेत्र में दिया जाता है। और हाल ही में जयशंकर तेलंगाना राज्य कृषि विश्वविद्यालय के कुलपति हैं वी प्रवीण राव, इनको सातवां स्वामीनाथन पुरस्कार दिया गया है। इस पुरस्कार में 2 लाख रुपया नगद दिए जाते हैं और एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया? तो भाला फेंक खिलाड़ी नीरज चोपड़ा के लिए ये पदक दिया गया। इसी क्रम में नीरज चोपड़ा को एक और अवार्ड दिया गया है, स्पोर्ट स्टार एसएस अवार्ड 2022 में स्पोर्टमैन ऑफ द ईयर का अवार्ड, ये भी किसको दिया गया है? नीरज चोपड़ा के लिए दिया गया। Next question, Bharat Ratna doctor Ambedkar puraskar 2022 से किसे सम्मानित किया गया? बजरंगी भाईजान मूवी आप लोगों ने देखी होगी और बजरंगी भाईजान में जो मुन्नी का रोल प्ले किया था, किसने प्ले किया था? हर्षाली मल्होत्रा ने। ठीक है, तो हर्षाली मल्होत्रा को भारत रत्न डॉक्टर अंबेडकर पुरस्कार दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से किसे सम्मानित किया गया?
ये इंपॉर्टेंट अवार्ड है और 2022 में ये सिंथिया रोजनजवेग के लिए दिया गया। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मैंने कहा ना कि ये इंपॉर्टेंट अवार्ड है, इसलिए सारे फैक्टों को हम डिस्कस करेंगे। वीडियो थोड़ा सा लेंदी होगा। क्यों होगा? क्योंकि हम हर क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में और आसान भाषा में कवर कर रहे हैं और यदि आप इसी प्रकार से डिटेल में पढ़ेंगे तो सारे क्वेश्चन आपको समझ में आएंगे और एग्जामिनर तोड़ मरोड़ के किसी भी प्रकार से क्वेश्चन को पूछ ले, आप उस क्वेश्चन को सही करके आएंगे, आप Current Affairs में अच्छा स्कोर करके आएंगे। इसलिए मैं बार-बार बोलता हूं कि डिटेल में और आसान भाषा में यदि आप Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, पूरे साल के Current Affairs का रिवीजन करना चाहते हैं, तो हमारी ई बुक को आप जरूर बाय कर लीजिए। अभी हम बात कर रहे हैं विश्व खाद्य पुरस्कार की। तो नासा की जलवायु अनुसंधान वैज्ञानिक, नाम है इनका सिंथिया रोजनजवेग और इनको विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 दिया गया है। इन्होंने अपने कैरियर का अधिकांश समय ये समझाने में बताया कि वैश्विक खाद्य उत्पादन को किस प्रकार से बदलती जलवायु के अनुकूल होना चाहिए। ये पुरस्कार ऐसे व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने भुखमरी को कम करने और वैश्विक खाद्य सुरक्षा को बढ़ाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। तो इस पुरस्कार की शुरुआत हुई थी 1986 से और शुरुआत किसने करी थी? स्टेटिक जीके में पूछा जाता है, डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग ने शुरुआत करी थी। और डॉक्टर नॉर्मन बोरलाग ये विश्व में हरित क्रांति के जनक माने जाते हैं। और इस फैक्ट से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट ये वाला है कि पहला विश्व खाद्य पुरस्कार किसको दिया गया? डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन को। कब दिया गया? 1987 में, यानी कि जिस साल ये शुरू हुआ उसके एक साल बाद। और डॉक्टर एम एस स्वामीनाथन ये भारत में हरित क्रांति के जनक कहे जाते हैं। और ये जो पुरस्कार है इसको खाद्य और कृषि क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। तो इतने फैक्ट आपने और कहीं नहीं पढ़े होंगे। दोस्तों यदि आपको मेरे पढ़ाने का तरीका और बहादुर सर की मेहनत अच्छी लग रही हो ना, तो वीडियो को अभी के अभी लाइक करें और इस वीडियो को कम से कम अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लगा सकते हैं। तो इसकी लिंक को कॉपी करके अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर जरूर लगाएं, मुझे बहुत अच्छा लगेगा, मुझे भी थोड़ा सा सपोर्ट मिलेगा। बताइए भारत के किस शहर ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी हैदराबाद ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, sir Syed excellence international award 2022 किसको मिला? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option A Barbara D Metcalfe को दिया गया है। ठीक है, और दोस्तों ये जो अवार्ड है ये अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय के संस्थापक सर सैयद अहमद खान की जयंती पर हर साल दिया जाता है। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, स्वच्छ स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार 2022 के तहत किस शहर को भारत का सबसे स्वच्छ शहर चुना गया है? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए इंदौर शहर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय वैज्ञानिक को फ्रांस के शीर्ष नागरिक सम्मान सेवेलियर डी ला लीजन डोहिनूर से सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी भारतीय वैज्ञानिक डॉक्टर स्वाति पीरामल के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतीय पत्रकार पर आधारित डॉक्यूमेंट्री वाइल we watched को टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2022 में एम्पलीफाई वॉइसेस अवार्ड दिया गया है? दोस्तों किस पत्रकार पर आधारित ये डॉक्यूमेंट्री बनाई गई थी? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रविश कुमार के ऊपर। और डॉक्यूमेंट्री का नाम क्या है? वाइल we watched, ठीक है। और इसी डॉक्यूमेंट्री के लिए टोरंटो इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल 2022 में एम्पलीफाई वॉइसेस अवार्ड दिया गया है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा ये आपके एग्जाम के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मीडिया फाउंडेशन के द्वारा चमेली देवी जैन पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आरिफा जोहरी के लिए ये अवार्ड दिया गया है। ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी मंडेला अवार्ड 2022 किसे दिया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी दलाई लामा के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार 2021 से किसे सम्मानित किया गया? सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी आनंद कुमार के लिए। और आनंद कुमार का नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा। सुपर थर्टी आप लोगों ने मूवी देखी होगी, तो सुपर थर्टी मूवी जो है ऋतिक रोशन की, वो आनंद कुमार के ऊपर बन चुकी है। और उस मूवी में आनंद कुमार का रोल किसने प्ले किया था? ऋतिक रोशन ने किया था, ठीक है। तो सुपर थर्टी पहल के माध्यम से शिक्षा के क्षेत्र में उनके योगदान के लिए स्वामी ब्रह्मानंद पुरस्कार 2021 दिया गया है आनंद कुमार के लिए। बताइए, विंग्स इंडिया 2022 इवेंट में किस हवाई अड्डे ने कोविड चैंपियन पुरस्कार जीता है? इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option A Cochin international airport ने। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य को शिक्षा के क्षेत्र में स्कॉच अवार्ड प्रदान किया गया? शिक्षा के क्षेत्र में स्कॉच अवार्ड ये पश्चिम बंगाल को दिया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, किसे टेम्पल्टन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? टेम्पल्टन पुरस्कार 2022 ये फ्रैंक विल्जेक के लिए दिया गया। डिटेल की यदि हम बात करें तो नोबेल पुरस्कार से सम्मानित हैं और भौतिक वैज्ञानिक और प्रसिद्ध लेखक हैं फ्रैंक विल्जेक। इनको टेम्पल्टन पुरस्कार 2022 दिया गया है। टेम्पल्टन पुरस्कार उन व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने आध्यात्म के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान दिया हो। और ये पुरस्कार उन्नीस सौ में शुरू हुआ था और पहला टेम्पल्टन पुरस्कार 1973 में ही दिया गया मदर टेरेसा के लिए। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर हमने 2023 और 2022 में जितने भी महत्वपूर्ण पुरस्कार दिए गए हैं उनको डिस्कस किया। लगभग 90 से ज़्यादा अवार्ड को हमने डिस्कस किया बिल्कुल डिटेल में और आसान भाषा में। इसी प्रकार से आप हर क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में पढ़ना चाहते हैं या फिर पूरे साल के Current Affairs का रिवीजन करना चाहते हैं तो हमारी फर्स्ट वाली ई बुक को बाय कर लीजिए। यदि आप पिछले दो सालों का Current Affairs पढ़ना चाहते हैं, रिवीजन करना चाहते हैं कम समय में, कितने वीडियो आप देखेंगे, यदि आपके पास कम समय में कम समय है तो आप हमारी ई बुक को ज़रूर बाय कर लीजिए। ई बुक की लिंक मिल जाएगी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।